आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Is draw a histogram to represent the following information. तो हमें क्या करना है, histogram ड्रॉ करना है इस इंफॉर्मेशन से। तो यहाँ पे क्लास इंटरवल कहाँ से कहाँ तक है, पाँच से दस, फ्रीक्वेंसी सिक्स, दस से पंद्रह, बारह, पंद्रह से पच्चीस, दस, पच्चीस से पैंतालीस, आठ, पैंतालीस से पचहत्तर, अठारह। ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या निकालना होगा, सबसे पहले एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी, एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी, क्योंकि ये जो एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी होगी इसी को हम वाई एक्सिस पे ड्रॉ करेंगे। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, minimum, minimum class size, class size divided by, divided by जो हमारी क्लास का साइज है, क्लास साइज मल्टीप्लाई में फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो यहाँ पे मिनिमम क्लास साइज कितना है, पाँच से दस में पाँच, दस से पंद्रह में पाँच, पंद्रह से पच्चीस में दस, पच्चीस से पैंतालीस में बीस, बीस में तीस। तो मिनिमम क्लास साइज कितना है हमारे पास, पाँच। तो पहले वाले का कितनी एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी होगी, पाँच डिवाइडेड बाय उसकी क्लास का साइज भी पाँच है, मल्टीप्लाई फ्रीक्वेंसी कितनी है, छः। तो यहाँ से कितनी आ जाएगी, छः। सिमिलरली सेकंड वाले की कितनी आएगी, मिनिमम क्लास साइज पाँच और उनका भी साइज पाँच मल्टीप्लाई बारह, तो ये कितनी निकल के आ गई, बारह। थर्ड वाले का, थर्ड वाले का कितना होगा, पंद्रह से पच्चीस, यानी कि इसका क्लास का साइज कितना है, दस, और मिनिमम क्लास साइज कितना है हमारा, पाँच। तो ये कितना हो गया, पाँच बाय दस, पाँच बाय दस मल्टीप्लाई में कितनी फ्रीक्वेंसी है, दस। ठीक है, तो दस से दस कट गया तो कितना बचा, पाँच। ठीक है, नेक्स्ट है फोर्थ, फोर्थ है हमारा पच्चीस से पैंतालीस, तो यहाँ पे पच्चीस से पैंतालीस कितना मिनिमम क्लास साइज तो पाँच है, पच्चीस से पैंतालीस बीस हो गया, मल्टीप्लाई में फ्रीक्वेंसी कितनी है, आठ, तो ये कितना हो गया, पाँच चौक बीस, चार दूनी आठ, तो ये that is equal to to. ठीक है, फिफ्थ is, fifth part is पैंतालीस से पचहत्तर कितने हो गए, तीस, मिनिमम क्लास साइज पाँच और ये हो गया तीस, मल्टीप्लाई में कितना हो गया, अठारह, पाँच छः तीस, छः तिया अठारह, that is equal to three. ठीक है, अब क्या करते हैं, ड्रॉ करते हैं histogram. तो ये हो गया हमारा वाई एक्सिस, ठीक है, और ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस। ठीक है, तो हम वाई एक्सिस पे क्या लेते हैं, वाई एक्सिस पे लेते हैं एडजस्टेड, फ्रीक्वेंसी, ठीक है, एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी लेते हैं। तो ये हो गया हमारा कहाँ तक है मैक्सिमम, बारह तक, और ये जा रहा है बारह तक। तो दो दो का ले लेते हैं, तो ये कितना हो गया हमारा दो चार छः आठ दस और एक और ले लेते हैं ऊपर बारह, बारह तो ऊपर हो जाएगा काफ़ी। तो यहाँ पे कितने का लेते हैं, तीन तीन का ले लेते हैं इसे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा तीन छः नौ और बारह, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या करेंगे अब वाई इसमें क्या लेंगे, इंटरवल लेंगे। इंटरवल है हमारे पाँच से दस, पाँच से दस, तो इसको क्या ले लेते हैं, तो ये हो गया हमारा पाँच, ठीक है, इसको ले लेते हैं पाँच और ये हो गया हमारा दस, ठीक है। और दस से पंद्रह ये हो गया, पंद्रह से बीस ये हो गया, बीस से पच्चीस ये हो गया, पच्चीस से तीस ये हो गया, ठीक है, तीस से पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन, साठ, पैंसठ, सत्तर और पिचहत्तर, ठीक है, ये हो गया। तो यहाँ पे भी लाइन को क्या कर लेते हैं, ड्रॉ। तो ये आ गया हमारा एक्स और वाई एक्सिस। तो यहाँ पे पहली कितनी है हमारी, पाँच से दस है हमारा छः, ठीक है, पाँच से दस है हमारा छः, तो ये हो गया हमारा पाँच से दस, ये कितना हो गया हमारा छः। नेक्स्ट कितना है हमारा बारह, यानी कि दस से पंद्रह कितना है हमारा बारह, तो ये हो गया हमारा बारह, ठीक है। नेक्स्ट कितना है हमारा, नेक्स्ट है पाँच, कितने से कितने, पंद्रह से पच्चीस, पंद्रह से पच्चीस कितना है पाँच, तो यानी कि इन दोनों के बीच में आएगा ये, तो ये हो गया पाँच, नहीं पाँच आएगा छः के पास, क्योंकि ये क्या हो जाएगा यहाँ पे आएगा कहीं पाँच, पंद्रह से पच्चीस, ठीक है, ये हो गया, इसको मान लेते हैं पाँच, तो यहाँ हो गया हमारा पच्चीस। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है पच्चीस से पैंतालीस, दो, पच्चीस से पैंतालीस है हमारा दो, तो यानी कि यहाँ कहीं होगा दो, ठीक है, क्योंकि इन दोनों का ज़ीरो से और तीन के बीच का मिड पॉइंट कितना होगा वन पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे होगा थोड़ा सा कहीं ऊपर दो, ठीक है, ये होगा पैंतालीस तक दो, ये हो गया हमारा दो, ठीक है, this one is two. Next कितना है, पैंतालीस से पिचहत्तर तक तीन, पैंतालीस से पिचहत्तर तक ये हो गया हमारा तीन, ठीक है, this one is three.
तो यहाँ पे ये क्या होगा, पिचहत्तर होगा और ये कितना होगा, तीन। ये हो गया हमारा दो, ये हो गया हमारा पाँच, ये हो गया बारह, ये हो गया छः। तो ये हो गया हमारा histogram. ठीक है, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।